नमस्कार। क्या आप भी बार बार फोन चेक करते हो? बहुत से जनों की आदत होती है कि हर 10-10 5-5 मिनट में फोन चेक करते रहते हैं। व्हाट्सएप स्टेटस देखते हैं, फेसबुक रील्स देखते हैं, यूट्यूब Shorts देखते हैं, इंस्टाग्राम पर रील्स देखते हैं। अधिकतर लोगों की आदत है, तकरीबन 60%। तो अगर आप भी बार बार फोन चेक करते हो तो संभल जाना। अभी हाल ही में सिंगापुर यूनिवर्सिटी का एक रिसर्च हुआ है कि जो इंसान, जो व्यक्ति बार बार फोन चेक करता है उसे ये बीमारियां हो सकती है। तो संभल जाना, आप भी अगर 5 मिनट 10 मिनट में रह रह के फोन चेक करते हो ना, तो ये देख लेना कि आपको भी ये बीमारियां हो सकती है। अभी हाल ही में सिंगापुर यूनिवर्सिटी की रिसर्च आई है कि जो व्यक्ति बार बार फोन देखता है ना, उसे ये बीमारियां हो सकती है। लोग, बहुत से लोग तो क्या होता है, जैसे अधिकतर लोग तो काम के वक्त फोन नहीं देखते, लेकिन जब फ्री होते निकाल के देखने लग जाते हैं, व्हाट्सअप स्टेटस सब कुछ। और बहुत से लोग तो काम के दौरान में भी हर 10 मिनट 15 मिनट थोड़े से फ्री हुए व्हाट्सअप स्टेटस देखेंगे, थोड़े से फ्री हुए रील्स देखेंगे, इंस्टाग्राम देखेंगे, बस उनको फ्री होने का बहाना चाहिए। पास में बैठा व्यक्ति से उनसे कोई लेना देना नहीं है, बस फ्री हुए फोन निकाला चेक किया, चाहे उस फोन में कोई अपडेट नहीं, कोई नई चीज नहीं आई आपके लिए, कोई इंपॉर्टेंट चीज उसमें नहीं आई है, किसी ने आपको मैसेज नहीं किया है, किसी ने आपको कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं भेजी है, फिर भी आप निकाल के फोन चेक करोगे जैसे क्या कोई आपको करोड़ों का बिजनेस चल रहा हो और इसके बिना आपके काम नहीं होता। तो अगर आप भी बार बार फोन चेक करते हो तो समझ जाना ये बीमारी आपको भी हो सकती है। देखो कौन सी, जो व्यक्ति बार बार फोन चेक करता है ना, उसका कोई भी कार्य समय पर पूरा नहीं होता। ध्यान रखना। क्यों नहीं होता है? क्यों? क्योंकि उसका उसका आधा टाइम तो Facebook reels, WhatsApp status, YouTube shorts पर निकल जाता है, तो फिर उसका काम समय पर पूरा कैसे होगा? सिंगापुर यूनिवर्सिटी की रिसर्च में सबसे बड़ा रीजन यही सामने आया है कि जो व्यक्ति बार बार फोन चेक करता है ना, उसका माइंड डाइवर्ट हो जाता है और उसका टाइम कहां निकल जाता है पता ही नहीं चलता है, और उसका कोई भी कार्य समय पर पूरा नहीं होता है। और जब कार्य समय पर पूरा नहीं होता है तो नुकसान किसका होता है? आपका होता है। लॉस किसको होता है? आपको होता है। आपकी लाइफ दूसरों से पीछे चली जाती है और आप वहीं के वहीं रह जाते हो, लोग आपसे आगे बढ़ जाते हैं। तो अगर आप भी बार बार फोन चेक करते हो तो देख लेना आपका कोई भी कार्य समय पर पूरा नहीं होगा, आपका टाइम वेस्ट होता जाएगा। छोटी छोटी समस्याओं को सुलझाने की क्षमता खत्म हो जाती है। सिंगापुर यूनिवर्सिटी की रिसर्च कहती है कि जो इंसान बार बार फोन देखता है ना, वह छोटी छोटी समस्या भी नहीं सुलझा सकता है। छोटी छोटी समस्या आने पर भी वह डर लगने लगता है। छोटी छोटी समस्या को कहता है कि यार ये मेरे से नहीं हो पाएगा, ये मैं नहीं कर पाऊंगा, या फिर तुरंत फोन निकालता है और उस फोन में उसका सॉल्यूशन देखता है।
तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व करने की क्षमता, कैपेबिलिटी कम हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। पहले आप छोटे छोटे काम ये चुटकियों में कर लेते थे, लेकिन अगर आप बार बार फोन देखते हो और ये फोन रखने की आपकी आदत है, बार बार चेक करने की आदत है, तो आपके लिए छोटी छोटी समस्या भी बहुत बड़ी नजर आएगी। आप छोटी छोटी समस्याओं को भी बहुत बड़ी देखोगे और आप उसको सोल्व करने की क्षमता खो दोगे। अगर आप बार बार फोन चेक करते हो तो आपकी याददाश्त कम हो, कमजोर हो जाएगी। आप छोटी छोटी बातों को भूलने लगोगे, आप अपने करीबी के नाम भूलने लगोगे, आप अपने होने वाले आगे के भविष्य के इवेंट, कल क्या होगा परसों क्या होगा आपकी लाइफ में सब भूल जाते हो। आपको क्या डेली रूटीन का वर्क होता है वो भी आप भूल जाते हो। जो बार बार फोन देखता है ना, उनकी सबसे बड़ी सिंगापुर यूनिवर्सिटी रिसर्च आई है कि याददाश्त कमजोर हो जाती है, उनके माइंड डिस्टर्ब हो जाता है, उनको पता ही नहीं चलता है कि यार मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना। क्यों? क्योंकि वो तो बार बार WhatsApp status, reels, YouTube short उसमें डूबे रहते हैं। तो याददाश्त तो कमजोर होनी है, याददाश्त तो जीरो होनी है। तो बार बार फोन चेक करते हो ना, तो ये देख लेना। आंखों की रोशनी बहुत जल्दी चली जाती है। जो व्यक्ति बार बार फोन चेक करता है ना, उसकी आंखों की रोशनी भी बहुत फर्क पड़ता है, नंबर आ जाते हैं और हो सकता है कि धीरे धीरे वह अंधा भी हो जाए। और अधिकतर लोग तो क्या करते हैं, रात को फोन चेक करते हैं, रात को फोन चलाते हैं, और बहुत से जने तो लाइट बंद करके अंधेरे में मोबाइल चलाते हैं। अंधेरे में मोबाइल चलाना बहुत घातक है। आप अगर आप अंधेरे में मोबाइल चलाओगे तो आपकी शरीर पर, आपकी बॉडी पर ये जो मोबाइल की जो तरंगें पड़ेगी ना, वो आपके लिए बहुत नुकसानदायक होगी। साइकोलॉजिकल बीमारी, आपको सिंगापुर यूनिवर्सिटी रिसर्च कहते हैं कि आपको साइकोलॉजिकल बीमारी भी हो सकती है, आप एक साइको हो सकते हो। अगर मान लो आपके लिए किसी ने आधे घंटे फोन ले लिया तो बस आपके तन बदन में आग लगेगी, आपका बार बार माइंड में वही जाएगा, मुझे वो चेक करना है, मुझे ये करना है, मुझे ये करना, आपको एक तरह की बीमारी हो जाएगी। तो बार बार अगर आप फोन चेक करते हो तो ध्यान रखना आपको साइकोलॉजिकल बीमारी भी हो सकती है। कहते हैं ना, कब किसी कारण से अगर दिन भर अगर नेट बंद रहता तो इंसान कैसे होता है, डिस्टर्ब हो जाता है और पागलों जैसे घूमने लगता है कि आज मोबाइल नहीं, नेट, दस जनों को कह देगा आज मेरा नेट बंद है यार, आज टाइम पास नहीं हो रहा है यार, आज मन नहीं लग रहा है। क्यों? पहले के टाइम में फोन नहीं थे तो मन नहीं लगता था, टाइम पास नहीं होता था, सब होता था। इसलिए बार बार फोन चेक करते हो तो ये साइकोलॉजिकल बीमारी भी आपको हो सकती है। बार बार फोन चेक करने से आपका माइंड डिस्टर्ब हो सकता है, ध्यान रखना।
बार बार चेक, फोन चेक करते हो तो आपको माइंड डाइवर्ट हो सकता है। आपके माइंड में कौन सी बातें घूमेगी पता है? आप रील्स देखते हो वो बातें घूमेगी, आप यूट्यूब Shorts देखते हो वो बातें घूमेगी, आप व्हाट्सएप स्टेटस देखते हो वो बातें आपके दिमाग में घूमेगी। मतलब दूसरों की बातें आपके दिमाग में घूमेगी, आपकी कोई बात आपके दिमाग में नहीं घूमेगी, आपका माइंड डिस्टर्ब हो जाएगा। जब आपकी बात, आपका वर्क, आपका काम आपके दिमाग में नहीं चलेगा तो आप अपना कार्य कैसे करोगे? आपके तो दूसरों की बातें, दूसरों के विचार आपके दिमाग में घूमेंगे। बार बार फोन चेक करोगे क्योंकि उनकी बातें आपके सामने आएगी तो उनकी बातें आपके दिमाग में घूमेंगी, तो आप अपना काम कैसे करोगे? तो ध्यान रखना, बार बार फोन चेक करते हो ना तो ये बीमारियां आपको हो सकती है। इसलिए बार बार फोन चेक करना बंद कर देना। अगर आपको आगे बढ़ना है, अगर आपको कुछ करना है, अगर आपको अपने वर्क में नंबर वन की पोजीशन पर आना है तो ये बार बार फोन चेक करने की आदत को छोड़ देना।